Hello friends, ratio and proportion का पार्ट टू है, जिसमें हम रेशियो का पार्ट टू करेंगे और इसमें proportion भी बताऊंगा आप सभी को बेसिक से। तो देखिए, टाइप वन हमने पिछली वीडियो में बता दिया हूँ, टाइप टू इस वीडियो में बताऊंगा। और जैसा कि आप जानते हैं कि पार्ट, पार्ट वन में टाइप वन आपको बताया, जिसमें न्यूमेरिकल क्वेश्चंस थे, यानी उसमें ज़्यादा लैंग्वेज का प्रयोग नहीं किया जाता है। तो आज भाषा पर आधारित क्वेश्चंस भी बता देता हूँ किस तरीके से आएगा, आएगा भी तो कैसा क्वेश्चंस आएगा, ज़्यादा इजी होगा या ज़्यादा हार्ड होगा और या मॉडरेट होगा। तो आप सभी मानकर चलिए कि ज़्यादा इजी ही होगा क्वेश्चंस, क्योंकि हमने लगभग दो तीन बार अटेम्प्ट किया हूँ। राम देखो क्वेश्चंस कहता है, फर्स्ट क्वेश्चन मैं देखूंगा, राम और श्याम की आय, आय का अनुपात दे दिया रहेगा और तथा कुल आय दे दिया रहेगा। ऐसे ही किसी चीज़ का अनुपात में वैल्यू दे दिया रहेगा और उसका टोटल वैल्यू दे दिया रहेगा और पूछेगा कि प्रत्येक का अपना अपना कितना वैल्यू होगा, यानी ये दो जो टोटल वैल्यू होगा इस वैल्यू के इक्वल में होता है। तो चलिए देखता हूँ। तो बोल रहा है क्वेश्चंस में चार अनुपात तीन है कुल आय, कुल आय है और कुल आय कितना दे रहा है यहाँ पर, तो चार चौदह हज़ार दे रहा है, यानी सात रेशियो की वैल्यू चौदह हज़ार है, तो एक रेशियो की वैल्यू कितनी हो जाएगी, दो हज़ार हो जाएगी। और के पास कितना रेशियो है, चार रेशियो, और श्याम के पास तीन रेशियो, तो चार रेशियो की वैल्यू हो गई आठ हज़ार और श्याम के पास तीन रेशियो की वैल्यू हो गई छः हज़ार। इसी तरह आते हैं पर आते हैं आगे देखते हैं। देखिए proportion में जनरली यही होता है कि दो रेशियो, दो रेशियो होते हैं, जैसे एक शुरुआत में रेशियो हो गया और एक ये इधर हो गया। Proportion के एक दाहिने में होगा और एक बाएं में होगा रेशियो, यानी इसका फॉर्मूला कैसे बनता है तो आप सभी को एकदम बता देता हूँ अच्छे से। देखो जो यहाँ बगल में है तो ये एक दूसरे को कनेक्ट कर लेते हैं और लास्ट वाला लास्ट वाला को, इसी से बन गया बी सी बराबर हो गया ए डी, यही हो गया। और क्वेश्चंस और भी तरीके से proportion में पूछे जाते हैं, ये तो फार्मूला हो गया A D equals to B C, A D equals to B C, ये फार्मूला हो गया। और भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जैसे क्वेश्चन दे दिया, दे देगा चार और दो का प्रथमानुपाती निकालो, तो प्रथमानुपाती निकालने का फार्मूला होता है ए स्क्वायर अपॉन बी, मध्यानुपाती का फार्मूला होता है रूट अंडर ए बी, तृतीयानुपाती का फार्मूला होता है बी स्क्वायर अपॉन ए। ये सब में दो रेशियो दिए रहते हैं, जैसे दो वैल्यू दिया रहेगा और पूछेगा। और चतुर्थ चतुर्थानुपाती है जो कि फोर्थ proportion कहलाता है, उसमें तीन वैल्यू दिया रहेगा, जैसे देखिए चार दो और छः।
दिया रहेगा। इसी तरीके से आपको करना है। मैं कुछ क्वेश्चंस भी कराऊंगा। देखिए तो प्रथमानुपाती का क्या होता है, तो ए स्क्वायर अपॉन बी होता है। मध्यानुपाती का रूट अंडर ए बी होता है। तृतीयानुपाती का बी स्क्वायर अपॉन ए होता है। चतुर्थानुपाती का बी सी अपॉन ए होता है। देखिए रेशियो एंड Proportion में ज़्यादा हार्ड क्वेश्चंस नहीं आता है। बहुत मैं चाहूँगा तो इससे भी हार्ड हार्ड करा सकता था, लेकिन मैं वही चीज़ कराऊंगा जो आते हैं। चलिए आगे हैं हम क्वेश्चंस की ओर, क्वेश्चंस को देखेंगे। देखिए इसमें क्वेश्चंस में पूछ रहा है छः, चौबीस और तिरासी का चतुर्थानुपाती निकालिए। तो चतुर्थानुपाती निकालने का हमने फॉर्मूला सीख लिया हूँ, बी सी अपॉन ए होता है। तो बी सी कितना है, मतलब बी है चौबीस और सी कितना है तिरासी, चौबीस गुना तिरासी अपॉन ए कितना है छः, छः चौक चौबीस, तिरासी में चार से गुना चार तिया बारह, दो यूनिट डिजिट से ही पकड़ा गया। देखो लास्ट में दो किसका है, तो लास्ट में दो इसका है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। इसी तरीके से आप दिमाग लगाकर करना है। इस क्वेश्चन में हम देखेंगे तृतीयानुपाती किस तरीके से निकालना है। दस और बीस के लिए तृतीयानुपाती क्या है। देखिए तृतीयानुपाती का फॉर्मूला क्या होता है, बी स्क्वायर अपॉन ए होता है। तो बी स्क्वायर यानी बीस इंटू बीस अपॉन ए कितना हो जाएगा दस, दस दूनी बीस, यानी बीस दूनी चालीस यहाँ पर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। इसी तरीके से हमें I hope आप सभी को फर्स्ट क्वेश्चन समझ में नहीं आया होगा, क्योंकि फिर से मैं आपको बता देता हूँ। देखिए इस क्वेश्चन में कह रहा है कि टोटल, इन, जो टोटल इनकम है, टोटल इनकम का रेशियो चार रेशियो तीन है, तो दोनों को ऐड कीजिएगा तो सात रेशियो हो जाएगा, और सात रेशियो की वैल्यू चौदह हज़ार दिया, तो एक रेशियो की वैल्यू कितना हो जाएगा दो हज़ार हो जाएगा, और फिर चार रेशियो की वैल्यू निकाल देंगे, तीन रेशियो की वैल्यू निकाल देंगे। तो यही थी आज की वीडियो, बहुत ही छोटी वीडियो थी। और भी क्वेश्चंस अगर चाहिएगा तो मैं करवा सकता हूं, अगर आपको डिमांड हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि और क्वेश्चंस करवा दीजिए, या आप नेक्स्ट चैप्टर की ओर मूव करना चाहते हैं तो नेक्स्ट चैप्टर होगा जो उसको करवाया जाएगा। आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय बाय।